साथियों, प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता, लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की है, वो आज एक उधान बन रही है। प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षन। आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेतारी और भी बढ़ जाती हैं। इसलिए ही आदेश कैद रही जैसे अभियानों के जरिये सामोहिक प्रयास कर रहा पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्टप्स की चर्चा की थी। इस बार भी मुझे चिठी लिखकर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए जी जान से लगे हैं। ऐसे ही एक साती है यू प्रधान है। आप भी जानते हैं कि बांदाव और बुंदेलखन छेतर में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है। इस चनोती से पार पाने के लिए तुलसीराम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में 40 से ज्यादा तालाब बनवाए हैं। तुलसीराम जी न अपनी मुहीम का आधार बनाया है खेत का पानी खेत में गाउं का पानी गाउं में। आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल स्तर सुधर रहा है। ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिलकर के एक विलुप्त नदी को पुनर्जी भी किया यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी, समय के साथ वो लुप्त हो गई, लेकिन स्थानिय स्मूर्तियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा, आखिर कर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सज्यू करने की ठानी, लोग सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है, साथियों, ये नदी, नहर, सरोवर, ये केवल जलस्रोत ही नहीं होते हैं, बलकि इन से जीवन के रंग और भावनाये भी जुड़ी होती हैं, ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महराष्ट में देखने को बिला, ये इ निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पूरा हो रहा है, कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दोरान कैनाल में पानी शुड़ा गया था, इस दोरान जो तस्वीरें आई, वो वाकई भावुक करने वाली थे, गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे, जैसे होली दिवाली का त्योहा झाल को